नमस्कार, आज फिर हम लेके आए हैं भदोही जिला में और आज जानेंगे इन बकरियों के बारे में। देसी बकरी का पालन यहाँ पे हो रहा है और कैसे अ, इसका रख रखाव हो रहा है, क्योंकि जहाँ पे अभी हम खड़े हैं पास पड़ोस में हजारों बकरियाँ जो है चराई पे रहती है। कुछ लोग हैं जो घर पे जो है कि खाना खिला के इसका पालन कर रहे हैं। तो आज हमारे साथ हैं किसान जिनके घर में कई सालों से बकरी पालन हो रहा है। क्या नाम हुआ सर?
साहब पाल।
साहब पाल जी हैं। और ख़ास करके देखा गया कि पाल समाज के जो लोग हैं बकरी पालन में ज़्यादा हैं, भेड़ पालन में भी ज़्यादा है।
ज़्यादा है। हाँ, हाँ, हाँ।
तो पहले तो अ, आज से कुछ साल पहले तक भेड़ पालन होता था, आपके यहाँ भी होता था?
हुँ। हाँ, हमारे वो यहाँ होता था, हमारे वो पिताजी रखे थे।
अच्छा, तो पिताजी ज- जब तक रखते थे तो भेड़ रखते थे, अब जब लड़का रख रहे हैं तो बकरी रख रहे हैं।
हाँ। नहीं। बकरी रख रहे हैं।
जी।
बकरी में अच्छा है ना, अच्छा इनकम है और बढ़िया से बच्चा देती हैं, पालते हैं तो अच्छा इनकम होता है, इसलिए बकरी रखे हैं।
अभी कौन सा गांव है, कौन सा मोहल्ला है?
ये भदोही जिला और कटरा परसनी, उत्तर प्रदेश।
उत्तर प्रदेश। जी। और यहाँ पे बगल में कोई मंदिर भी है सीतामढ़ी करके।
हाँ, सीतामढ़ी मंदिर है।
जी, बिहार वाला सीतामढ़ी नहीं, उत्तर प्रदेश का सीतामढ़ी है।
हाँ। नहीं, नहीं, उत्तर प्रदेश।
तो अभी कुल बकरी कितनी है सर?
सर हमारे पास लगभग 25 से 30 बकरी हैं इस टाइम।
तीस बकरी। और घर पे भी रखे हैं?
हाँ। हाँ, घर पे भी रखे हैं, घर पे भी हैं, यहाँ भी हैं। रात में वहाँ रखते हैं, दिन में यहाँ रखते हैं।
जी। अच्छा, मतलब यहाँ धूप अ, में बांध देते हैं, टेम्परेचर अभी बढ़ रहा है यहाँ पे, तो अभी अ, धूप में क्या दिक्कत का सामना करना पड़ेगा?
हाँ। बाँध देते हैं, हाँ। नहीं तो धूप में हटा लेंगे ना यहाँ से।
अच्छा।
हाँ, धूप में ले जाएँगे यहाँ से, घर पे रखेंगे।
अच्छा।
हाँ, अभी सुबह-सुबह है, धूप चाहिए इसलिए धूप में रखे थे।
जी।
हाँ।
तो अभी जिसे हम पूछ पूछ रहे थे थोड़ा देर पहले कि भेड़ पालन में आ, से जब आ, इसमें आए, बदलाव किए बकरी पालन में, तो क्या-क्या बदले, सिस्टम में कुछ बदलाव आया?
हुँ। अच्छी नस्ल रखे और अच्छे से इनको मेंटेन रखे, हमारे इनमें इनकम दिखा तो इसलिए यही रखे, भेड़ को हटा दिए।
जी। ये सब देसी बकरी है क्रॉस नस्ल की।
देसी बकरी, हाँ, क्रॉस है, jamunapari क्रॉस में है, दोगला में है।
तो अभी अ, अच्छा, जमुना पारी अ, क्रॉस में है देसी बकरियों से।
हाँ, देसी।
अब ये जो है ये प्योर देसी लग रही है।
हाँ, प्योर देसी है ये।
तो ये यहाँ पे अ, जो है के दांत की बकरी अभी है?
अभी ये 2 दाँत की है, 2 दाँत की है।
दो दांत की है, गाभिन हो गई है।
हाँ, गाभिन हो गई है।
तो आपको तो लगता है मेरे ख्याल से अनुभव लेने का जरूरत ना पड़ा हो कहीं से?
नहीं, हमारे यहाँ तो पिताजी करते थे तो हम सो इससे क्या, हम सब पता है हमको, बचपन से ही हाँ, बचपन से कर रहे हैं ना।
सब पता है। अच्छा, तो गाभिन होगी तो फिर अ, कैसे पकड़ेंगे कि मतलब गाभिन हो गई है?
हाँ। अरे गाभिन हो गई तो पता चल जाएगा ना गाभिन है।
अच्छा।
हाँ, पता हम लोगों को पता चल जाता है, 1 महीना के बाद पता चल जाता है गाभिन है कि नहीं गाभिन है।
अच्छा, फिर हीट में नहीं आएगी।
नहीं, फिर नहीं आएगी, गाभिन है तो फिर हीट में कहाँ आएगी, गाभिन नहीं है तो हीट में आ जाएगी।
जी। अभी मदर गॉड कितना है जो मम्मी है बच्चे देने वाली?
बच्चा देने वाली लगभग 10 से 15 है।
दस से पंद्रह बच्चा देने वाले, बाकी उसके बच्चे।
और वहाँ भी घर पे भी रखे हैं, 5-6 वहाँ पे हैं, बड़ी वाली 20-22 बकरी है।
अच्छा, बड़ी वाली बकरी जो है। हाँ, इधर थोड़ा सा मुँह कर लीजिएगा। जिसकी शौक जो है प- कई बार देखा गया है कि मान लीजिए कि जो लोग छोटे अ, नस्ल की बकरी पालते हैं या देसी पालते हैं तो अ, मन में विचार आता है कि हम थोड़ा सा चार पांच बड़ा भी रखें, तो उसके लिए घर पे अलग से रखते हैं।
हाँ, तो हाँ, अलग से रखे हैं, घर पे अलग से।
इनको चराने कितने बजे ले जाते हैं?
चराने लगभग 12 बजे ले जाएँगे, 1 बजे और शाम को 4 बजे वापस चले आएँगे।
अच्छा। जी।
हाँ।
उसके बाद यहाँ पे लाके कुछ खिलाते होंगे?
हाँ, भूसा डालते हैं, दाना भूसा डा डालते हैं, खिलाते हैं दाना भूसा।
किस चीज़ का भूसा भी चल रहा है इधर?
ये गेहूँ का भूसा यहाँ चल रहा है।
चना मसूर खेसारी वगैरह नहीं मिलता है?
नहीं, चना मसूर का नहीं।
हरा चारा वगैरह भी लगा है क्या?
हरा चारा में पीपल का पत्ता और बबूल का ये सब पत्ता देते हैं।
तो, तो उधर ही जाते होंगे तो काट के खिला देते होंगे।
हाँ, वहाँ चराने के लिए जाते हैं, वहाँ पे देते हैं, घर पे नहीं देते।
अच्छा।
हाँ, वहाँ चराने के लिए जाते हैं, वहीं पे देते हैं।
बकरी जो शुरुआत जब स्टार्ट किए थे तो कहाँ से खरीदे थे आप?
हमारे पिताजी रखे थे, घर की हैं, घर से धीरे-धीरे बढ़ गए।
अच्छा, धीरे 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 बढ़ गया। कितना बकरी जो मान लीजिए ऐसा बड़ी बड़ी बकरी है तो कितना बच्चा देगी?
हाँ। 2 बच्चा देगी, 2 से 3 भी देगी।
दो बच्चे। अच्छा।
हाँ, 3 भी देगी, 2 भी देगी, 1 भी देगी, वो तो अपने नसीब के ऊपर है, अपने ऊपर है।
और जो आप घर पे रखे हैं बड़ी वाली बकरी जो बाहर से ला के रखे हैं, तीन बच्चे वाली बकरी है, वो भी हम मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं देसी ही है वहाँ का।
हाँ, वो 3 बच्चा देती है, 3 बच्चा, हाँ, 3 बच्चा वाली। हाँ, देसी है लेकिन बड़ी में है।
अच्छा, साइज बड़ा है।
हाँ हाँ, बड़ा साइज़ है।
तो ज़रूरी नहीं है कि सब देसी जो है ब्लैक बंगाल की तरह बहुत छोटा होता है या खरबकरी जिसको बोलते हैं वो होता है, जो कई कई जगह का।
नहीं, देसी में भी बड़ी जात की होती है।
हाँ जी, देसी बकरी है जो बड़े जात की होती है और देसी बकरी में ऐसे भी जो है कि बच्चा देने का क्षमता ज़्यादा होता है।
ज़्यादा होता है।
ब्रीडर कौन सा रखे हैं सर?
ब्रीडर इस टाइम है।
ब्रीडर रखना ज़रूरी होता है।
इसका जो हाँ, इसका जो डैड है वो बिक गया।
जी। डैड मतलब पिताजी बिक गए और उसी का बच्चा जो है कि तैयार है।
बिक गया। हाँ, बच्चा है लगभग, हाँ, लगभग आठ आठ महीने का बच्चा है।
किसका बच्चा अभी यहाँ पे मम्मी मम्मी कौन है इसका?
इस यही है।
अच्छा, यही है। ये कितने दिन से रखे हैं?
ये पहली बार बच्चा दी थी जो कि इसी को दिए है।
अच्छा,
हाँ, अभी ये पहला बार बच्चा दी थी ये।
मतलब दो चार दांत की हो गई।
हाँ, 4 दांत की हो गई।
जी। फिर कि बच्चे देने के बाद कितने दिन बाद फिर गाभिन होती है?
अब हीट गाभिन जैसे हैं तो 1 महीना के बाद गाभिन हो जाती हैं और वो अपने ऊपर है, हम लोग डेढ़ से 2 महीना में कराते हैं।
अच्छा।
जैसे 2 महीना पिएगा तो बच्चा बढ़िया होगा ना, इसलिए टाइम लेके इसको गाभिन कराते हैं।
और इसका उम्र अभी कितना हो रहा होगा?
इसका उम्र लगभग 8 महीना है। 8 महीने।
मतलब क्रॉस नस्ल का है, आप देख सकते हैं। ये आ, जो है कि पटना में जब जाता है तो इसको आ, बोलते हैं कि हाँ ओरिजिनल है, इसे कह के बेच देते हैं कई लोग, लेकिन यहाँ पे क्रॉस है और इनका घर का बच्चा है। अगर इस टाइप का अगर कोई खरीदना चाहे, काहे कि किसान है आपके पास, तो लेने वाले लोग कहाँ से आते होंगे यहाँ?
हम्म, हाँ, यहाँ पे जैसे यहीं हंडिया के हैं, बरौद के हैं, इलाहाबाद जिला से आते हैं, भदोही के भी आते हैं, पालने वाले भी आते हैं, जिनका शौक़ है रखने के लिए वो ले जाते हैं।
हाँ। अच्छा। इस टाइप का बच्चा अगर लेना चाहे ब्रीडर बनाने के लिए या बकरीद के लिए तो कितना तक में आप देते होंगे?
10 से 12 हज़ार लगेगा।
दस से बारह हजार।
10 से 12 हज़ार।
जी। और अभी क्या क्या परेशानी चल रहा है इस मौसम में?
इस मौसम में तो हमारे हिसाब से कोई परेशानी नहीं, हम लोग किसान हैं और अपने तरह से इनको रखते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है।
अच्छा।
समय समय पे इनका ट्रीटमेंट किया जाता है, डॉक्टर बुला के करवाते हैं और दवा पिलाते हैं समय समय।
टीका कौन कौन सा लगाते हैं?
टीका सर इस टाइम तो अभी कोई नहीं लगा है, कुछ नहीं।
लेकिन टीका लगाना बहुत ज़रूरी है बकरियों में, जिसे जो है आ, अपने निजी घर में अपने बच्चे को लगवाते हैं तो वैसे जो है कि बकरियों का भी टीकाकरण होता है।
ज़रूरी है, टीका लगाना ज़रूरी है। हम लोग इसका कीड़म का दवा देते हैं ना इसका, जो कीड़ा का दवा देते हैं, टीका नहीं लगवा
जी। कीड़ा का दवा देते हैं, खाली टीका नहीं लगाते हैं। जी, लेकिन टीका लगाना ज़रूरी है कभी?
टाइम टाइम से जो कि हाईटेक, नीलजाम और टोलजान ये सब दवा कीड़ा का देते रहते हैं टाइम टाइम से।
अच्छा। अच्छा, अच्छा। जी। मतलब अनुभव आपको अगर लेना है बकरियों का, तो जो किसान हैं, जो कई सालों से बकरी पालन करते हैं, वहाँ से भी आपको कुछ ना कुछ अनुभव मिलेगा और सटीक ज्ञान मिलेगा। और आपके जानकारी के लिए बता दें कि पट, पटना में सुधीर सर का ट्रेनिंग तो चलता ही है, साथ में उत्तर प्रदेश में भी जो है कि चलता है। तो अगर अनुभव नहीं है आपके पास तो ट्रेनिंग लेना ही पड़ेगा, अगर नहीं लेंगे तो फिर आगे चल के नुकसान होगा। सरकारी मदद वगैरह कोई मिलता है कि नहीं?
मिलता है, आते हैं आते हैं।
क्या देते हैं, कुछ देते हैं?
हाँ, दवा ववा देते हैं। दवा जैसे पूछे कि इसको क्या दिक्कत है तो दवा देंगे।
अच्छा, तो उनको कभी नहीं बोले कि टीका की आवश्यकता है हमको टीकाकरण?
हाँ, दवा देते। नहीं, अभी तो लगभग पाँच छः महीना से आना शुरू स्टार्ट हुए, जो सरकारी हैं, एक एंबुलेंस से आते हैं।
अच्छा।
हाँ, एंबुलेंस से आते हैं, पहले नहीं आते थे।
अच्छा, एंबुलेंस से आते हैं। जी। अच्छा।
हाँ।
तो अभी आ, कुछ हम बता सकते हैं हमारे दर्शकों को कि ये जो आप काम कर रहे हैं, कि इसके अलावा भी कुछ करते हैं?
नहीं, इसके अलावा कुछ नहीं करते। हमारा ओरिजिनल बिजनेस यही है, पर्सनल यही है।
अच्छा।
बकरी चराते हैं, बकरी को पालते हैं और इन्हीं से हमारा सब कुछ है।
तो अनुमान एक हमारे किसानों को बता सकते हैं, हमारे दर्शकों को बता सकते हैं कि इतना अगर बकरी कोई रखे तो आ, कितना सालाना कमा सकता है?
साल में 5 से 6 लाख 7 लाख से कमा सकते हैं।
अब झूठ ना समझिएगा, बकरी पालन में फ़ायदा है लेकिन कायदा से करने पे है।
कायदा से करने पे है, अपने ऊपर है। अब जैसे कि कोई किसान ले गया और हमारे सुन के ले गया कि भैया इतना कमाते हैं साल में, ठीक है, और ले गए 10 दिन उसको अच्छे से रखे, उसके बाद उसका टेंशन छोड़ दिए तो ऐसे थोड़ी कमाएंगे।
जी, हाँ।
वो हाँ, मेहनत करना पड़ेगा ना, उसको अच्छे से रखना पड़ेगा, तब आप कमा सकते हैं।
हाँ, मेहनत करना पड़े। जी। तो अब दुनिया में कोई ऐसा काम नहीं है जिसके लिए मेहनत ना करना पड़े। और बाकी वही जो है कहने वाले लोग कहते ही हैं कि बकरी का बिजनेस है या कुछ भी है, लेकिन मेहनत करेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। बने रहिएगा हमारे चैनल पे, मिलते हैं फिर नए जगह पे नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।